उक्तिविस सूरज का देश जपान अपने कल्चर, खानपान और टेक्नोलोजी के करण मशूर है। अपनी लेटिस्ट और डिफरेंट चीजों के लिए जपान दुनिया भर में जाना जाता है। यहाँ जाना वाकई एक कमाल का नुभव हो सकता है। यहाँ क्वालिटी वर्क में सबसे ज्यादा विश्वास किया जाता है। शायद इसलिए यहाँ ऐसी कई सारी सुविधाएं मौजूद हैं जो लाइफ को ईजी ही नहीं बेटर भी बनाती है। खाने से लेकर पहनने और रहने तक जपैन सुविधाओं से भरा देश है। इसलिए आज हम आपको जपैन की कुछ ऐसी अजीब और गरीब चीज़ों के बारे में बताने वाले हैं। जो अजीब और गरीब तो जरूर हैं लेकिन बहुत लाबदायक भी हैं। दोस्तो जपैन की संस्कृति में इलाकों और शेत्रों को साफ रखने और गंदिकी के हिसाब से अलग-अलग रखने की प्रवर्ति है। इन शेत्रों के बीच संपर्क को भी कम रखने की कोशश की जाते है। उदारन के तौर पर घर के भीतर एक आदर्श स्वक्ष शेत्र मना जाता है जबकि घर के बाहर का शेत्र अशुध मना जाता है। और शौचाले के अशुद फर्ष और घर के स्वच शेत्र के बीच संपर को सीमित करनी के लिए कई घरों और यहां तक कि कुछ खुले विश्राम वाली जगों में भी प्रवेश द्वार के बाहर शौचाले की चपल रखी होती है जिनका इस्तिमाल तब किया जाता है जब कोई शौचाले जाता है और शौचाले से बाहर निकलते ही उन्हें उतार दिया जाता है बच्चों वाले पोचे दोस्तों इसे केबल 40 डॉलर में अपने बच्चे को एक पोचे में बदल सकते हैं जो आपको बहुत ही कम मेहनत के साथ फर्ष को साब भी कर सकता है हलंकि ये पोचा फर्ष को केडानू रहित नहीं कर सकता लेकिन इन निश्यत रूप से चमका जरूर सकता है जपैन का अजीब रेस्टरॉंट दूस्तों एक जपैनी रेस्टरॉंट में काउंटर पर बैठी महिला करमचारी अपने कस्तमर का अपनी टांगे फैला कर स्वागत करती है और इस लोगपरी रेस्टरॉंट में बहुत से घ्रहा काते भी हैं लेकिर कर्मचारियों का ऐसा करना निश्यत रूप से उनकी सवच्चता पर सवाल या निशान लगाता है उफिस में सोना जपैन की विबसाइट घराने कर्मचारियों को काम पर सोने के लिए प्रोतसाहित करते हैं क्यँकि इसे इस बात के संकेत के रूप में देखा जाता है कि कर्मचारी कितनी मिहनत कर रहा है कि वो ठक गया है और पश्चमी सब्भिता में काम पर सोना आमधूर पर बिल्कुल इसके उलट समझा जाता है और करमचारियों को इस तरह की हरकतों के लिए काम से निकाल भी दिया जाता है और जपानी कमपनियां ये मानती हैं कि नोकरी पर सोने से काम और भी ज्यादा अच्छा होता है कैपसिल होटेल दोस्तों ये होटेल जपान में बनाए गई एक ऐसी सराय होती है जिसमें बहुत से छोटे-छोटे कमड़े होते हैं और यहाँ पर उन लोगों के लिए सबसे सस्ती रात बिताने की जगा प्रदान की जाती है जिनने परंपरिक ठहरने की जगा और अन आपचारिकताओं और सेवाओं की जरत नहीं होती और इनने अलग-अलग ग्लास और फाइबर ग्लास की सीडियों का उपयोग करके 2 मीटर लंबा और 1.5 मीटर चौड़ा बनाया जाता है तो दोस्तों आपको जपैन की इन बातों में से कौन सी बात सबसे ज़्यादा अच्छी लगी हमें कॉमें सेक्षिन में कॉमेंट करके जरूर बताएं और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन्स आपको मिलें सबसे पहले ताने बाद